Hello and welcome to our youtube channel. ये टाइपिंग का day 6 है और आज के लेक्चर में हम देखने जा रहे हैं लोअर रो पे अपने फिंगर की हमें शिफ्टिंग कैसे करनी है। जैसा कि पिछले के लेक्चर में हम देख चुके हैं कि होम रो पे कैसे हमें अपनी फिंगर सेट करनी है और अपर रो पे कैसे फिंगर हमें शिफ्ट करनी है, और इन दोनों लाइनों के वर्ड्स की भी प्रैक्टिस हमने अच्छी खासी कर ली है। आज लोअर रो की बारी है, इसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हाथ को अपने सेम पोजीशन पे रखना है, ए एस डी एफ, उसके बाद इस अंगूठे से कुछ नहीं, सेमी कॉलन एल के जे और अंगूठा हमारा स्पेस पे। कुछ इस तरीके से हमको अपना फिंगर सेट कर लेना है। इसके बाद लोअर रो में ध्यान देने वाली बात यह है कि जो ये किनारे वाली उंगली जो आपने ए पे रखी है, ये उंगली का यूज़ कोई भी नहीं करना है लोअर रो में, ठीक है। लोअर रो में इस उंगली का कोई भी यूज़ नहीं होता है। तो आपकी फिंगर कैसे शिफ्ट होती है, तो शुरुआत होती है हमारी सेकंड नंबर की फिंगर से। जो उंगली आपकी एस पे रखी है, इस उंगली को आपको लेके जाना है जेड पे, ठीक है। उसके बगल जो उंगली है डी पे, उसको लेके जाना है आपको एक्स पे, फिर जो एफ पे है उसे ले जाना है सी पे, और वापस एफ वाली उंगली किस पे जाएगी, वी पे। फिर से देखिए जेड एक्स सी वी, उसके बाद स्पेस। फिर इधर से अगर बात करें तो जो उंगली आपकी सेमी कॉलन पे है वो जाएगी फुल स्टॉप पे, जो उंगली आपकी एल पे है वो जाएगी कॉमा पे, जो उंगली आपकी के पे है वो जाएगी एम पे, जे वाली उंगली एन पे और वही उंगली जाएगी बी पे, ठीक है। फिर से देखिए Z X C V full stop comma M N और बी, उसके बाद स्पेस। एक बार फिर से देख लीजिए पूरी प्रोसेस किस तरीके से आपको करनी है, ठीक है। देखिए ये उंगली जा रही है जेड पे, एक्स पे, सी पे और ये सी वाली उंगली ही जा रही है वी पे। और इधर से अगर बात करें तो ये उंगली आपकी जा रही है किनारे वाली full stop comma M N और यही उंगली बी पे। ये दोनों उंगली से दो दो बटन देखिए, इससे सी और वी और इस उंगली से एन और बी दबाना है, ठीक। तो इस तरीके से आपको लोअर रो यूज़ करना है। ये कुछ इस तरीके से आपको दिखेगा, Z X C V space full stop comma, उसके बाद एम, फिर एन, फिर बी, उसके बाद स्पेस। कुछ इस तरीके से आपको प्रैक्टिस करना है और इसकी प्रैक्टिस 2 घंटे सुबह और 2 घंटे शाम को करना है। अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो ये लोअर रो भी आपका ख़त्म हो जाएगा। तब तक आप इसकी प्रैक्टिस करिए। मिलते हैं अगले लेक्चर में। Thank you.